एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Raunak Recipe में। आज हम जानेंगे चने कैसे अंकुरित करें। काले चने में काफ़ी मात्रा में प्रोटीन होता है। चना दाल को अंकुरित करने के बाद इसमें जो पोषक तत्व हैं वो काफ़ी गुना बढ़ जाते हैं। sprouted chana में प्रोटीन के अलावा कार्बोहाइड्रेट, विटामिन ए और विटामिन बी भी पाया जाता है। sprouted chana फाइबर से भरपूर होता है। खाली पेट ankurit chana खाने स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक होता है। आइए जानते हैं चने कैसे अंकुरित करें। बट फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए जानना स्टार्ट करते हैं चने कैसे अंकुरित करें। चने अंकुरित करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए हैं काले चने। मैंने यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम काले चने लिए हैं और चने हमें जो बीच में से इस तरीके से टूटे हों उन्हें हटा लेना है, क्योंकि इसमें हमारा स्प्राउट नहीं आता है। अब हमें इसके बाद इसे दो से तीन बार साफ पानी से धो लेना है। तो मैंने यहाँ पे चनों को दो से तीन बार साफ पानी से धो लिया है। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं पानी। चनों में हमें पानी इतना डालना है कि चने हमारे डूब जाएं और चनों से पानी दो से तीन सेंटीमीटर ऊपर रहे। और उसके बाद इसे हम करीबन दस से बारह घंटे के लिए भिगोने को रख देंगे। तो ठीक दस से बारह घंटे बाद चने हमारे अच्छे से भीग के तैयार हो चुके हैं। हमने इसमें से जो इसका एक्स्ट्रा पानी था उसे हटा लेना है। चलिए अब इन्हें अंकुरित करना स्टार्ट करते हैं। और चने अंकुरित करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे एक लेना है कॉटन का कपड़ा, उसे थोड़ा सा भिगो के निचोड़ लें और उसके बाद इसमें हम डालेंगे भिगोए हुए चने। और चने को हमें इस तरीके से थोड़ा सा फैला लेना है और फैलाने के बाद इसे पाँच से सात मिनट हम पंखे के नीचे छोड़ देंगे। इस तरीके से चना अंकुरित करने से एक तो जो हमारे चने हैं वो अच्छे से अंकुरित होते हैं, दूसरा जो हमारे चने हैं वो आपस में चिपकते नहीं हैं। तो मैंने इसे करीबन पाँच से सात मिनट पंखे के नीचे रखने के बाद इसे कपड़े समेत उठा के एक बाउल में रख लिया है। अब हमें इसे सभी कोनों से इस तरीके से उठाना है और उठाने के बाद इसकी एक पोटली सी बना देंगे और फिर इसे हमें इस तरीके से थोड़ा सा घुमा के दोबारा उसी बाउल में रख लेना है और उसके बाद इसे हम देंगे ढक और ढक के इसे बारह से चौदह घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अगर बारह से चौदह घंटे में आपके चने में अंकुरित नहीं आता है तो इसे दो चार घंटे और छोड़ सकते हैं ढक के। तो करीबन चौदह घंटे बाद मैंने इसको चेक कर लेंगे हम। तो इसका ऊपर का कपड़ा हटा लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, जो हमारे चने हैं कितने अच्छे से अंकुरित हो चुके हैं, बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं बने हैं। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, हमारे चने अच्छे से अंकुरित हो चुके हैं। आप भी इसी तरीके से चनों को घर पे अंकुरित कर सकते हैं। चने हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक होते हैं। इनमें काफ़ी मात्रा में प्रोटीन होता है। खाली पेट चना खाना हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो आपको मेरा चने अंकुरित करने का तरीका कैसा लगा कमेंट करके बताएं। Thank you for your watching.